जहां पर नुब फुर्वजव का नाम लेकर 17 के समय पर दिया लगाएगा ये, अराधना चंद्रभागा नदी के तटपर करी है यह बालु का शुरेंग बनाग। बहुत ध्यान देना आप लोग। किसी नदी में इसनानां करने जाओ। तीज तेवार पर अमवस्या, खुण मीमा, आधिक जो भी उस्सों मनाने के लिए आप किसी नदी के घंट पर जाते हो। किसी तलाव के घाट पर जाते हो किसी खुंद के किसी सरोगर के घाट पर जाते हो और यदि आप इस्णान कर रहे हो किसी पवित्र नदी में तो वहां की बालू रेच उठाकर शंकर भगवान के शिवलिंग बनाकर जो पूजन करता है मात्र पांच बार उसी नदी का जल शंक में उसक काली मिर्स पात्र में नालिए और लोगा उसकह बोड़ा से तक़ यहां से पानी अच्छाने है तता है कि ता ड्सकानि पर हम इस– पहतेली को कुछ jerk लगा लिया जहां से शिवलिंग तर जल चड़ा यह जलादारी में गोल भूमा वूम के जहां चरण से नीचे जाता है वहां कुछ देर के लिए इस हतेली को लगा लिया जाता है अपनी हात की सीधे हाती हतेली को लगा लिया और देवदियो महादेव का या तो पंचाप्छार मंत्र या श्री श्री श्रीवाय नमस्कुता इस मंत्र का या महम स्भंजे मंत्र का इसमरण अधर दिल की बाद बगवन शिव से कहदीरा तो रहता है कि एक डो जिन जादा से जाधा तीम लिन जादा से जाधा पांच दिए बस छटे दिन ती ज़र्वत नहीं पड़ेगी बाब रास बत्ती बत्ती जोड तर इस वाट बत्ती बनाई है पूजन करकर एक दिये में वो बत्ती जो बालू का शिवलिंग बनाया है आर्थी शिवलिंग का अंदिरमान करा है जो तुमने किसी जंगा सर्यों नरवदा चिप्रा मंदाकनी नरवदा आदिक पवित्र नभियों के पाकी को जला लेना उसी से आर्थी उतार लेना पाकी वहां लगा कर छोड़ देना और छोड़ने के बाद उस शिवलिंग का फिर बिसर्जन कर देना बिसर्जन करकर उसी जल को अपने ओपर छीच लेना सवाल लाग दुपकी का फल एक इच्छन जाता